नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 18 जनवरी, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मुख्यमंत्री कृषि विद्युत संबंध योजना का ऐसे उठाए लाभ। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में रोज होगी योजनाओं की प्रगति की समीक्षा। अब इन परीक्षाओं की तैयारी के लिए भी मिलेंगे पैसे। ईपीएफओ ने लिया फैसला, आधार नंबर अब नहीं माना जाएगा जन्मतिथि का प्रूफ। आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में भारत के इन खिलाड़ियों को मिला फायदा। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Junior Engineer Civil के 113 पदों पर निकली भर्ती। पुणे नगर निगम की ओर से Junior Engineer Civil के 113 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वो पीएमसी की ऑफिशियल वेबसाइट pmc.gov.in या डायरेक्ट पोर्टल ibpsonline.ibps.in/pmcjul23/ पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 5 फरवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवारों ने सिविल इंजीनियरिंग में डिग्री डिप्लोमा प्राप्त किया हो। इसके साथ ही उम्मीदवार की न्यूनतम आयु 18 वर्ष से कम और अधिकतम आयु 38 वर्ष से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। मुख्यमंत्री कृषि विद्युत संबंध योजना का ऐसे उठाए लाभ। बिहार सरकार के ऊर्जा विभाग के द्वारा आईपीआरडी बिहार के तहत पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि मुख्यमंत्री कृषि विद्युत संबंध योजना के माध्यम से अब तक लगभग तीन दशमलव सात शून्य लाख इच्छुक किसानों की विद्युत कनेक्शन उपलब्ध करवाया जा चुका है। बता दें कि जारी किए गए पोस्ट के अनुसार इस योजना का उद्देश्य राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि कार्य हेतु विद्युत संबंध प्रबंध कराना है और इस योजना से राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि कार्य हेतु मात्र सत्तर पैसे प्रति यूनिट की दर से बिजली उपलब्ध होने का लाभ मिल रहा है। ऐसे में अगर आप भी इस योजना के तहत नया कनेक्शन लेना चाहते हैं तो इसके लिए कुछ जरूरी दस्तावेज निर्धारित किए गए हैं, जिसमें जमीन से संबंधित कागजात, पहचान पत्र में आधार कार्ड या वोटर आईडी या आवासीय प्रमाण पत्र या ड्राइविंग लाइसेंस या राशन कार्ड या बिजली बिल शामिल है। वहीं इस योजना का लाभ लेने के लिए आप सुविधा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं या नजदीकी विद्युत कार्यालय से संपर्क कर सकते हैं या विभागीय वेबसाइट www.sbpdcl.co.in या www.nbpdcl.co.in पर विजिट कर आवेदन कर सकते हैं। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे Vishwa Shanti Stupa के बारे में। Vishwa Shanti Stupa राजगीर बिहार में है। सफेद रंग का एक विशाल स्तूप है। बुद्ध की प्रतिमा चारों दिशाओं में स्तूप पर आरूढ़ है। इसमें एक छोटा जापानी बौद्ध मंदिर भी है जिसके अंदर एक बड़ा पार्क है। स्तूप के पास एक मंदिर है जहां विश्व शांति के लिए प्रार्थनाएं की जाती हैं। प्रारंभिक शिवालय का निर्माण उन्नीस में पूरा हो गया था। उन्नीस सौ तिरानवे में होने वाली नई पहल के परिणामवश स्तूप का वर्तमान रूप से सामने आया। यह लगभग 80 शांति पैगोडाओं में से एक है जो कि नौ बौद्ध संगठन निप्पोन नजान मयोहोजी द्वारा दुनिया भर में बनाए गए हैं। यह फूजी निजी दात्सु का एक सपना था जो गांधी जी से प्रेरित थे। यह स्तूप संगमरमर के पत्थरों से निर्मित है और स्तूप के चार कोनों में बुद्ध की चार आकर्षक मूर्तियां हैं जो इस स्तूप को और भी मनमोहक बनाती है। इस पहाड़ी की चोटी तक पहुंचने के लिए रोपवे से होकर आना पड़ता है जो इस सफर को और भी रोमांचक बनाता है। इस स्थान की नैसर्गिक और प्राकृतिक सुंदरता इस जगह को बेहद खूबसूरत बनाती है। बिहार में बारहवीं पास के लिए यहां लग रहा रोजगार मेला। अगर आप रोजगार की तलाश में हैं और बारहवीं पास है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि 19 जनवरी 2024 को बिहार के बेगूसराय नियोजनालय संयुक्त श्रम भवन आईटीआई कैंपस में बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग की ओर से रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें 100 लोगों को रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा। इस बारे में बेगूसराय नियोजन कार्यालय के जेएसए राहुल कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस रोजगार मेला में उन्नीस से उनतीस वर्ष के युवा जो बारहवीं पास कर चुके हैं वो भाग ले सकते हैं। इसके साथ ही आवेदक के पास बाइक और ड्राइविंग लाइसेंस होना भी अनिवार्य है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उन्नीस जनवरी को लगने वाले इस रोजगार मेला की शुरुआत सुबह साढ़े दस बजे से होगी, जो कि शाम चार बजे तक चलेगी। नियोजन पदाधिकारी राणा अमितेश के द्वारा बताया गया है कि जो भी अभ्यर्थी इस रोजगार मेला में भाग लेंगे वो अपने साथ अपना biodata, Aadhaar card, PAN card, संबंधित शैक्षणिक प्रमाण पत्र, अंक पत्र और पासपोर्ट साइज दो रंगीन फोटो लेकर नियोजन स्थल पर पहुंचेंगे। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में रोज होगी योजनाओं की प्रगति की समीक्षा। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग अपने यहां चलने वाली तमाम योजनाओं की प्रगति जान सके, इसके लिए विभाग के सचिव स्तर के अधिकारी रोजाना शाम पाँच बजे से लेकर शाम साढ़े पाँच बजे तक निर्धारित किए गए समय के अनुसार सीओ से लेकर राजस्व कर्मचारी से सीधी बात करेंगे। बता दें कि वर्तमान सप्ताह में इसकी शुरुआत सचिव जयसिंह राज्य के किसी अंचल के सीओ या किसी पंचायत के कर्मचारी से सीधे फोन करके बात करेंगे और योजनाओं की जानकारी लेंगे। बता दें कि इसके लिए रोजाना राज्य के किसी अंचल का चयन रैंडम तरीके से किया जाएगा। एक दिन में दो या इससे ज्यादा अंचल के पदाधिकारी या कर्मचारी से सीधे बात की जाएगी और योजनाओं के बारे में विस्तार से जानकारी ली जाएगी। वहीं अगर इस दौरान किसी पदाधिकारी या कर्मी के स्तर से कोई लापरवाही सामने आती है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। Bihar ANM परीक्षा का आंसर की जारी, ऐसे करें चेक। अगर आप भी उन उम्मीदवारों में हैं जो Bihar ANM परीक्षा 2024 में शामिल हुए थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग के द्वारा राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत महिला स्वास्थ्यकर्ता के पदों पर भर्ती के लिए निर्धारित चयन प्रक्रिया के अंतर्गत पहले चरण में आयोजित लिखित परीक्षा के अनौपचारिक आंसर की जारी कर दी गई है, जिसे उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट B T S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर अपनी रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड की मदद से लॉगिन कर देख सकते हैं। वहीं अगर किसी उम्मीदवार को आंसर की को लेकर कोई आपत्ति होती है तो वो अपनी आपत्ति वेबसाइट के माध्यम से दर्ज करा सकते हैं, जिसके बाद उम्मीदवारों की इन आपत्तियों के आधार पर ही आयोग की ओर से फाइनल आंसर की जारी की जाएगी। बस खरीद पर दो हज़ार सात सौ बावन लाभुकों को मिलेगा पाँच पाँच लाख रुपए। मुख्यमंत्री प्रखंड परिवहन योजना के तहत बिहार में प्रथम चरण में बस खरीद पर दो हज़ार सात सौ बावन लाभुकों को पाँच पाँच लाख रुपए का अनुदान का लाभ दिया जाएगा। बता दें कि इस योजना का लाभ लेने के लिए कुल पाँच हजार पाँच सौ चौरानवे आवेदन जमा किए गए थे, जिसमें से दो हजार सात सौ बावन आवेदनों को स्वीकृत किया गया है और इसमें दो हजार पैंसठ लाभुकों का चयन कर लिया गया है। इन योग्य आवेदकों का चयन कर अंतिम सूची का प्रकाशन भी जारी कर दिया गया है और अब लाभुकों को जिला में चयन पत्र मिलना भी शुरू हो गया है। ऐसे में अब जिन भी आवेदक को चयनित किया गया है वे बस खरीद के बाद अनुदान की राशि प्राप्त करने के लिए आवेदन कर सकेंगे। इसको लेकर परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल के द्वारा सभी जिला परिवहन पदाधिकारी को निर्देश दिया गया है कि सभी लाभुकों को सौ समय अनुदान की राशि दी जाए। बता दें कि बस परिवहन से प्रखंडों को जिला मुख्यालय एवं अन्य मार्गों से जोड़ने के लिए इस योजना के तहत चरणवार कुल लगभग तीन हजार छह सौ बसों के क्रय पर अनुदान दिया जाएगा। ईपीएफओ ने लिया फैसला, आधार नंबर अब नहीं माना जाएगा जन्म तिथि का प्रूफ। श्रम मंत्रालय के अधीन आने वाले कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि ईपीएफओ के द्वारा आधार कार्ड को लेकर एक बड़ा फैसला लेते हुए सर्कुलर जारी कर यह जानकारी दी गई है कि अपडेट ऑफ बर्थ को अपडेट या सही कराने के लिए आधार कार्ड का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। अब आधार कार्ड को मान्य दस्तावेज की लिस्ट से बाहर कर दिया गया है। वहीं इसके अलावा इस बात की जानकारी यूआईडीएआई के द्वारा भी पत्र जारी कर दे दी गई है। ऐसे में अपडेट ऑफ बर्थ को अपडेट या सही कराने के लिए किसी सरकारी बोर्ड या यूनिवर्सिटी से प्राप्त मार्कशीट और स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट या स्कूल ट्रांसफर सर्टिफिकेट या सिविल सर्जन द्वारा जारी किया गया medical certificate, passport, PAN number, सरकारी पेंशन एवं मेडिक्लेम सर्टिफिकेट और डोमिसाइल सर्टिफिकेट का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें नाम और जन्मतिथि का उल्लेख होना चाहिए। बिहार प्रशासनिक सेवा के तेरह अफसर तकनीकी सेवा आयोग में करेंगे काम। एएनएम की हो रही नियुक्ति को लेकर बिहार प्रशासनिक सेवा के तेरह अधिकारियों को पंद्रह दिनों के लिए तकनीकी सेवा आयोग में प्रतिनियुक्त कर दिया गया है। ऐसे में ये सभी अधिकारी आज यानी कि अठारह जनवरी से दो फरवरी तक बिहार तकनीकी सेवा आयोग में प्रतिनियुक्ति रहेंगे। बता दें कि बिहार प्रशासनिक सेवा के जिन अधिकारियों की प्रतिनियुक्ति तकनीकी सेवा आयोग में की गई है उनमें रविंद्र कुमार, अनिल कुमार, गोपाल प्रसाद, आलोक कुमार, अजीमुल्लाह अंसारी, सुषमा कुमारी, सुरेश प्रसाद, कुमारी अर्चना, सुमन कुमार, मृत्युंजय कुमार, राहुल सिन्हा, पिंकी कुमारी और कुमारी आरती के नाम शामिल हैं। ये सभी 18 जनवरी यानी कि आज से पूर्वाहन में अपना योगदान देकर आयोग के निर्देशानुसार कार्य करेंगे एवं प्रतिनियुक्ति अवधि समाप्त के उपरांत स्वतः अपने पदस्थापन वाले पद पर योगदान कर लेंगे।
यूपी के खिलाफ होने वाले मैच के लिए Bihar Ranji टीम का चयन। उन्नीस जनवरी से बिहार और यूपी के बीच मेरठ के विक्टोरिया पार्क में रणजी मुकाबला खेला जाने वाला है। ऐसे में इस मैच को लेकर बिहार क्रिकेट एसोसिएशन यानी कि बीसीए के द्वारा Bihar Ranji टीम की घोषणा कर दी गई है, जिसमें वैभव सूर्यवंशी और आकाश राज को जगह नहीं दी गई है। ऐसे में अब इन दोनों खिलाड़ियों की जगह अभिजीत साकेत और मलय राज को टीम में शामिल किया गया है। बता दें कि इन दोनों खिलाड़ियों को फिटनेस टेस्ट पास करने के बाद टीम में चयन दी गई है। इसके अलावा बिहार की टीम में आशुतोष अमन है, जो बिहार की टीम के कप्तान भी हैं। इसके साथ ही साकिबुल गनी उप कप्तान, विपिन सौरभ, बाबुल कुमार, सचिन कुमार सिंह, राघवेंद्र प्रताप, हिमांशु सिंह, रविशंकर, ऋषभ राज, पीयूष कुमार सिंह, नवाज खान, विपुल कृष्णा, बासुकीनाथ मिश्रा, बलजीत सिंह बिहारी, सरमन निग्रोध, वीर प्रताप सिंह और यशपाल यादव को शामिल किया गया है। वहीं हेड कोच के रूप में विकास कुमार, कोच के रूप में प्रमोद कुमार, सहायक कोच के रूप में संजय कुमार और ट्रेनर के रूप में गोपाल कुमार हैं। Talent search test in mathematical sciences प्रतियोगिता के लिए आवेदन की तिथि बढ़ी। मैथमेटिकल सोसाइटी की ओर से आयोजित किए जाने वाले talent search test in mathematical sciences 2023 प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि को बढ़ा दिया गया है। ऐसे में अब इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि 29 जनवरी 2024 निर्धारित की गई है। छात्र ऑनलाइन आवेदन करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट www.bmsbihar.org पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। इस बारे में nalanda विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर केसी सिन्हा के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि अभी तक इस प्रतियोगिता के लिए पचास हजार से अधिक छात्रों के द्वारा पंजीकरण किया जा चुका है। वहीं इस प्रतियोगिता में कक्षा छह से बारह तक कुल एक हजार दो सौ तिरपन और स्नातक एवं स्नातकोत्तर के लिए दो सौ छियासी छात्रों का चयन किया जाएगा और फिर जिन भी छात्रों को चयनित किया जाएगा उन्हें पुरस्कृत किया जाएगा और साथ ही प्रशिक्षित भी किया जाएगा। मालूम हो कि इस प्रतियोगिता परीक्षा के लिए किसी भी तरह का कोई शुल्क निर्धारित नहीं किया गया है। गुरु के दरबार में पहुंचे राज्यपाल और CM Nitish, टेका मत्था। बीते दिन गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के तीन सौ संतावनवें प्रकाशोत्सव के मौके पर बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पटना सिटी स्थित तख्त श्री हरमंदिर साहिब पहुंचे, जहां उन्होंने मत्था टेका और प्रदेश में अमन चैन और शांति की कामना की। बता दें कि इस दौरान देश के अलग अलग हिस्सों से आए जत्थेदारों, श्री हरिमंदिर जी प्रबंधक कमेटी के सदस्यों के द्वारा मुख्यमंत्री को तलवार, अंगवस्त्र, सरोपा एवं प्रतीक चिन्ह भेंट कर स्वागत किया गया। वहीं इसके बाद मुख्यमंत्री के द्वारा गुरुद्वारा बाल लीला मैनी सांगत जाकर वहां भी मत्था टेका गया और राज्य के सुख शांति एवं समृद्धि की कामना की गई। इस अवसर पर वित्त वाणिज्य कर एवं संसदीय कार्य मंत्री विजय कुमार चौधरी, जल संसाधन सह सूचना एवं जनसंपर्क मंत्री संजय कुमार झा, गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी पटना साहिब के अध्यक्ष सरदार जगजोत सिंह, बाबा कश्मीर सिंह भूरीवाले, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव दीपक कुमार, डॉक्टर एस सिद्धार्थ समेत कई गणमान्य लोग मौजूद रहे।
Dhaneshwar Dham बनेगा पर्यटक स्थल। Bihar के जमुई जिले के महादेव सिमरिया में स्थित प्रसिद्ध धनेश्वर नाथ महादेव मंदिर को पर्यटक स्थल में विकसित किया जा सके और यहां पर्यटकों के लिए विभिन्न तरह की सुविधा बहाल की जा सके, इसके लिए धार्मिक न्यास परिषद की ओर से रूपरेखा तैयार कर ली गई और अब जल्द ही इसको लेकर कार्य भी शुरू कर दिए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि धनेश्वर नाथ मंदिर जमुई के प्राचीनतम मंदिरों में से एक है, जिसका इतिहास गिद्धौर राजवंश से जुड़ा है। धार्मिक न्यास परिषद की ओर से इसको लेकर जो रूपरेखा तैयार की गई है उसके अनुसार यहाँ पूजा अर्चना, राजभोग, अतिथि सेवा, साधु सत्संग एवं मंदिर विकास से संबंधित कई काम किए जाएंगे। इसके अलावा यहाँ इस जगह को सुंदर और रमणीक बनाने की भी कोशिश की जाएगी। मंदिर के आसपास सजावट की जाएगी जिससे पर्यटक आकर्षित हो सके। अब इन परीक्षाओं की तैयारी के लिए भी मिलेंगे पैसे। कैबिनेट विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री अत्यंत पिछड़ा वर्ग सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना के तहत अब संघ लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित होने वाली सिविल सेवा परीक्षा के अलावा भारतीय अभियंत्रण सेवा, भारतीय आर्थिक सेवा, भारतीय सांख्यिकी सेवा एवं भारतीय भूवैज्ञानिक आदि की प्रारंभिक परीक्षा पास करने वाले ईबीसी के छात्रों को परीक्षा की तैयारी के लिए पचहत्तर हजार रूपए यूपीएससी द्वारा आयोजित संयुक्त रक्षा सेवा, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो, केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल, एनडीए, नौसेना अकादमी की प्रथम चरण, बीपीएससी द्वारा आयोजित बिहार न्यायिक सेवा की प्रारंभिक परीक्षा एवं अन्य राज्यों में आयोजित राज्य सिविल सेवा संयुक्त प्रतियोगिता की प्रारंभिक परीक्षा पास करने पर ईबीसी के छात्रों को पचास हजार रुपए रिजर्व बैंक, एसबीआई, बैंकिंग कार्मिक चयन संस्थान द्वारा आयोजित ग्रेड बी प्रारंभिक परीक्षा, एसबीआई एवं अन्य अनुसूचित व्यावसायिक बैंकों की बैंक प्रोबेशनरी ऑफिसर की प्रारंभिक परीक्षा, भारतीय जीवन बीमा में सहायक प्रशासनिक अधिकारी की प्रारंभिक परीक्षा, केंद्रीय कर्मचारी चयन आयोग द्वारा संयुक्त स्नातक स्तरीय प्रारंभिक परीक्षा, विभिन्न रेलवे भर्ती बोर्ड के द्वारा आयोजित तकनीकी एवं स्नातक स्तरीय प्रारंभिक परीक्षा पास करने पर तीस हजार रुपए दिए जाएंगे। Bihar में ठंड को लेकर येलो अलर्ट जारी। राजधानी patna समेत पूरे प्रदेश में कड़ाके की ठंड जारी है। Patna मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक एस के पटेल ने बताया कि धरती की सतह पर पछुआ जबकि ऊपरी क्षेत्र में पूर्वा हवा चल रही है। इस कारण अगले एक दो दिनों तक कोहरे की स्थिति बनी रहेगी। बीस जनवरी और उसके बाद से मौसम में सुधार की संभावना है। वहीं आईएमडी Bihar के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज यानी कि अठारह जनवरी को राज्य के कुछ स्थानों में शीत दिवस होने की संभावना जताई गई है और साथ ही राज्य के कुछ स्थानों में घना कुहासा छाए रहने की संभावना जताई गई है। बता दें कि आईएमडी Bihar की ओर से राज्य में ठंड को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं अगर कल यानी कि उन्नीस जनवरी के मौसम की बात करें तो राज्य के कुछ स्थानों में शीत दिवस होने की संभावना जताई गई है। वहीं राज्य के पूर्वी एवं दक्षिण मध्य भागों में सुबह के समय घना कुहासा छाए रहने की संभावना जताई गई है और येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा राज्य के पश्चिम एवं उत्तर मध्य भागों में सुबह के समय हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा छाए रहने की संभावना जताई गई है।
Bihar में फरार अपराधियों से पहले गायब नाबालिग को तलाशेगी पुलिस। Bihar पुलिस के एडीजी मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि किसी भी नाबालिग या अबोध गुमशुदगी पर Bihar पुलिस के द्वारा की जाने वाली कार्रवाई की मानक कार्य प्रक्रिया में बदलाव करते हुए राज्य के सभी पुलिस पदाधिकारी व कर्मियों को निर्देश जारी किया गया है, जिसके तहत ऐसी गुमशुदगी की सूचना मिलने पर उस मामले को सर्वोच्च प्राथमिकता देते हुए गुमशुदा की तलाश की जाएगी। बता दें कि इसके लिए राज्य के सभी जिलों में थाना के पदाधिकारियों और कर्मियों को शपथ दिलाई जाएगी ताकि वे ऐसे मामलों को लेकर प्रेरित हों, उनका मनोबल बढ़े और सेंसिटाइज्ड रहें। वहीं इसके अलावा ऐसे मामलों में थानों के साथ साथ डायल 112 की पुलिस को भी लगाया जाएगा। ऐसे में आम लोग ऐसी स्थिति में तुरंत डायल 112 पर भी घटना को लेकर जानकारी दे सकते हैं। पुलिस लाइन में वाहनों को रखने के लिए बनेंगे गैरेज और वॉशिंग पीट। Bihar पुलिस निर्माण निगम के महानिदेशक सह प्रबंध निदेशक विनय कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार राज्य सरकार की ओर से स्वीकृति मिलने के बाद Bihar पुलिस निर्माण निगम के द्वारा पुलिस लाइन में वाहनों को रखने के लिए गैरेज और वाहनों की धुलाई के लिए वॉशिंग पिट के निर्माण कराने की तैयारी में जुट जाया गया है। बता दें कि राज्य के कई जिलों में पुलिस लाइन में वाहनों को रखने के लिए गैरेज नहीं है, जिस वजह से वाहन सड़क पर खड़े होते हैं और उन पर धूल जम जाती है। इसी को देखते हुए राज्य सरकार के द्वारा प्रदेश के सभी जिलों में पुलिस लाइन में वाहनों के लिए गैरेज और वॉशिंग पीट के निर्माण को लेकर स्वीकृति दे दी गई है। बता दें कि इन गैरेज का निर्माण 20 वाहनों को रखने के लिए सरकार के द्वारा दिए गए निर्देश के अनुसार किया जाएगा। वहीं इनके निर्माण को लेकर पुलिस केंद्र में भूमि को चिन्हित कर लिया गया है और अब जल्द ही इसके लिए निविदा भी जारी कर दी जाएगी। नवादा में लावारिस कार से शराब की बड़ी खेप बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन इससे जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की टीम की ओर से कई कोशिशें की जा रही हैं। इसी कोशिश के तहत Bihar के नवादा जिले के वारसलीगंज थाना क्षेत्र अंतर्गत मंजौर ग्राम स्थित पूर्व टोला से पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी करते हुए लावारिस स्थिति में रही एक चार पहिया वाहन से कुल चार सौ पचासी दशमलव दो पाँच शून्य लीटर विदेशी शराब बरामद किया गया है। वहीं इस मामले को लेकर वारसलीगंज थानाध्यक्ष आशीष कुमार मिश्रा के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि शराब और कार को जब्त कर थाना ले आया गया है। गाड़ी किसकी है यह पहचान कर उत्पाद अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि अपराधियों को बख्शा नहीं जाएगा। बीजेपी के मिशन वाई को साधने आज patna पहुंचेंगे मोहन यादव। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी गई है। इसी कड़ी में बीजेपी के द्वारा भी Bihar में यादव वोट बैंक में सेंध लगाने की शुरुआत कर दी गई है, जिसको लेकर आज यानी कि 18 जनवरी को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव Bihar की राजधानी patna पहुंच रहे हैं, जहां वो यादव समाज की ओर से आयोजित एक अभिनंदन समारोह में शामिल होंगे। बता दें कि अगर मोहन यादव के दौरे के शेड्यूल की बात करें तो उसके अनुसार मोहन यादव आज दोपहर बारह बजे patna एयरपोर्ट पहुंचेंगे, जहां स्टेट हैंगर के पास बीजेपी नेताओं के द्वारा उनका स्वागत किया जाएगा। इसके बाद वो 12:45 बजे patna एयरपोर्ट से गांधी मैदान स्थित श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल पहुंचेंगे, जहां वो अतिथियों के साथ दोपहर एक बजे तक चाय के साथ चर्चा करेंगे। एक बजे मोहन यादव को अभिनंदन समारोह के मंच पर आगमन होगा, जिसके बाद सीएम वीरचंद पटेल मार्ग स्थित बीजेपी प्रदेश कार्यालय पहुंचेंगे। फिर यहां से चार बीस बजे patna के बुद्ध मार्ग स्थित इस्कॉन टेम्पल जाएंगे, जहां दर्शन और पूजन करने के बाद चार पैंतालीस बजे patna एयरपोर्ट पहुंचेंगे और चार पचास बजे भोपाल के लिए रवाना हो जाएंगे। जेडीयू के केसी त्यागी ने 22 जनवरी को लेकर कही बड़ी बात। एक तरफ जहां 22 जनवरी को अयोध्या में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है, तो वहीं दूसरी तरफ बिहार में कोई पॉलिटिकल गेम होने वाला है। बता दें इसको लेकर जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता केसी त्यागी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि जननायक कर्पूरी ठाकुर के जन्म शताब्दी समारोह के आयोजन में जुटे समाजवादी इस विषय पर चिंतन करेंगे कि किस तरह दो हजार चौबीस के लोकसभा चुनाव के एजेंडा में आरक्षण को शामिल किया जाए। समारोह में पुराने समाजवादी रामाशंकर सिंह भी शामिल होंगे। इमरजेंसी के दौरान कर्पूरी ठाकुर के साथ काफी लंबे दिनों तक रामाशंकर सिंह लगातार उनके साथ थे। उन्होंने कहा कि इसका अयोध्या में होने वाले कार्यक्रम से कोई लेना देना नहीं है। कर्पूरी ठाकुर की जयंती 24 जनवरी को है, लेकिन उस दिन कई कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं, जिस वजह से दो दिन पहले कर्पूरी ग्राम में कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। राम मंदिर पर लालू यादव के बयान पर सम्राट चौधरी का दो टूक जवाब। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के द्वारा बीते दिन मीडिया से बातचीत करते हुए यह साफ कर दिया गया है कि वो राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में शामिल होने के लिए अयोध्या नहीं जाएंगे। ऐसे में अब उनके इस बयान को लेकर बिहार बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा दो टूक जवाब दिया गया है। उन्होंने कहा कि उनको बुला कौन रहा है, बिहार ही नहीं पूरा देश जानता है कि लाल कृष्ण आडवाणी को गिरफ्तार कराने वाले लालू प्रसाद यादव थे, रथ यात्रा को रोकने वाले भी लालू प्रसाद यादव ही थे, तो उनको बुला कौन रहा है। इसके बावजूद भी मैं साफ तौर पर कहता हूं कि नीतीश कुमार भगवान राम के वंशज हैं और लालू प्रसाद यादव भगवान कृष्ण के वंशज हैं। दोनों युग में दोनों एक ही चेहरे रहे हैं। भगवान राम और भगवान कृष्ण जब एक ही हैं तो सबको राम मंदिर की पूजा करने जाना चाहिए। 450 साल पुराना सपना साकार हो रहा है। आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में भारत के इन खिलाड़ियों को मिला फायदा। आईसीसी की ओर से जारी की गई ताजा टी ट्वेंटी रैंकिंग में भारतीय टीम के कई खिलाड़ियों को फायदा मिला है। बता दें कि अक्षर पटेल के द्वारा 12 पायदान की छलांग लगाते हुए टी ट्वेंटी में गेंदबाजी की रैंकिंग में पांचवां स्थान हासिल कर लिया गया है। वहीं इसके अलावा दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में महज चौंतीस गेंदों पर अड़सठ रन की तेज तर्रार पारी खेलने वाले यशस्वी जायसवाल के द्वारा सात पायदान की छलांग लगाते हुए छठे नंबर का स्थान हासिल कर लिया गया है। इसके साथ ही शिवम दुबे, जिनके द्वारा पहले टी ट्वेंटी में साठ और दूसरे में तिरसठ रन की दमदार पारी खेली गई, उन्होंने दो सौ पैंसठवें पायदान से सीधा अंठानवे नंबर का स्थान हासिल कर लिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अपनी इस पारी के दौरान शिवम दुबे के द्वारा पांच चौके और चार छक्के जड़े गए थे। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। सन 1930 में महान लेखक रविंद्रनाथ टैगोर ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के साबरमती आश्रम की यात्रा की। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की सहयोगी मीरा बेन ने उन्नीस सौ उनसठ में भारत छोड़ा। 2004 में हुई क्रिकेट की एक दिवसीय श्रृंखला में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को उन्नीस रनों से हराया। बंगाल क्रिकेट एसोसिएशन ने 2009 में सौरव गांगुली को सोने के बैट से सम्मानित किया। महाराष्ट्र के महान विद्वान समाज सुधारक महादेव गोविंद रानाडे का जन्म अठारह सौ बयालीस में हुआ। वीणा वादक सुंदरम बालचंद्रन का जन्म उन्नीस सौ सत्ताईस में हुआ। मुक्केबाज मोहम्मद अली का जन्म उन्नीस सौ बयालीस में हुआ। क्रिकेट खिलाड़ी विनोद कांबली का जन्म उन्नीस में हुआ। भारत की सर्वश्रेष्ठ बैडमिंटन खिलाड़ी अपर्णा पोपट का जन्म उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ। बॉलीवुड अभिनेत्री मिनीसा लांबा का जन्म उन्नीस सौ पचासी में हुआ। उन्नीस सौ सैंतालीस में आज ही के दिन प्रसिद्ध भारतीय अभिनेता और गायक कुंदन लाल सहगल का निधन हुआ। उन्नीस सौ पचपन में आज ही के दिन उर्दू के प्रसिद्ध कवि और लेखक सदात हसन मंटो का निधन हुआ। उन्नीस सौ तिरसठ में उड़ीसा के सार्वजनिक कार्यकर्ता और समाजसेवी लक्ष्मी नारायण साहू का निधन हुआ। उन्नीस सौ छियासठ में भारत के प्रसिद्ध गणितज्ञ बद्रीनाथ प्रसाद का निधन हुआ। उन्नीस सौ छियानवे में अभिनेता और राजनीतिज्ञ एन टी रामाराव का निधन हुआ। दो हज़ार तीन में मशहूर अभिनेता अमिताभ बच्चन के पिता तथा हिंदी भाषा के प्रसिद्ध लेखक और कवि हरिवंश राय बच्चन का निधन हुआ। दो हज़ार तेरह में भारतीय सिनेमा की जानी मानी अभिनेत्री दुलारी का निधन हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे voice of BSF singing talent hunt 2024 के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे voice of BSF singing talent hunt 2024 के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक फर्जी व्हाट्सएप संदेश में दावा किया जा रहा है कि बीएसएफ इंडिया जवानों की तरफ से voice of BSF singing talent hunt 2024 कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि ऐसी धोखाधड़ी से सावधान रहें, यह संवेदनशील व्यक्तिगत आधिकारिक डेटा चुराने का प्रयास हो सकता है। ऐसे मैसेजेस लिंक पर कभी भी क्लिक न करें। गूगल के इस फीचर को ऑन कर पाएं स्कैम मैसेजों से छुटकारा। अनजान नंबर से आने वाले मैसेज और कॉल्स कभी-कभी हमें काफ़ी परेशान कर देते हैं, तो वहीं कई बार इस तरह के मैसेज और कॉल से कई लोग ठगी के भी शिकार हो जाते हैं। ऐसे में अगर आप इस तरह की ठगी से बचना चाहते हैं या अनजान नंबर से आने वाले कॉल्स या मैसेज से परेशान हो गए हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि गूगल एंड्रॉयड यूजर्स को ये खास फीचर देता है जिसकी मदद से आप स्पैम वाले मैसेज से बच सकते हैं। ऐसे में इस फीचर का इस्तेमाल करने के लिए आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करने होंगे। सबसे पहले आप अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन पर गूगल मैसेजेस ऐप खोलें। यहाँ आपको अपनी प्रोफाइल फोटो पर क्लिक करना होगा जो टॉप राइट कॉर्नर पर स्थित होगी। अब आपको सेटिंग में जाना होगा। यहाँ आपको स्पैम प्रोटेक्शन का ऑप्शन मिलेगा। आपको इस फीचर को ऑन करना होगा। इसके बाद आपके फोन पर आने वाले स्पैम मैसेज खुद ब खुद ब्लॉक हो जाएंगे। गूगल मैसेजेस ऑटोमेटिक ही इन मैसेज को फिल्टर कर देता है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कहां में विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं वार्षिक बैठक शुरू हुई है? ऑप्शन ए स्विट्जरलैंड के दावोस, ऑप्शन बी स्विट्जरलैंड के जिनेवा, ऑप्शन सी सऊदी अरब के दुबई, ऑप्शन डी भारत में दिल्ली। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए स्विट्जरलैंड के दावोस। अगला सवाल, हाल ही में किस तिथि को भारतीय सेना दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए तेरह जनवरी, ऑप्शन बी चौदह जनवरी, ऑप्शन सी पंद्रह जनवरी, ऑप्शन डी सोलह जनवरी।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 15 जनवरी। अगला सवाल, हाल ही में किसने green rupee term deposit launch किया है? ऑप्शन ए भारतीय state bank, option B bank of India, option C Canara bank, option D central bank. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए भारतीय स्टेट बैंक। अगला सवाल, बिहार के muzaffarpur में नमक सत्याग्रह कब शुरू हुआ था? ऑप्शन ए 15 अप्रैल 1930, ऑप्शन बी 5 अप्रैल 1930, ऑप्शन सी 9 अप्रैल 1930, ऑप्शन डी 7 अप्रैल 1930। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 7 अप्रैल 1930। अगला सवाल, नवशक्ति के संपादक निम्न में से कौन थे? Option A Pandit Ramdhari Shastri, option B Rajendra Prasad, option C Sakhi Chandra Jaiswal, option D Pandit Devvrat Shastri. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पंडित देवव्रत शास्त्री। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अरशद अंसारी, रामनवमी मांझी, वेद प्रकाश सिंह, रवि कुमार राज, बाबूलाल मरांडी, कन्हैया कुमार, अनिल कुमार, हर्षित कुमार, रंजीत मिश्रा, खुशबू खातून, मुनीलाल, गोनर शर्मा, राजीव कुमार, अतीक खान, राजकिशोर महतो, रवि कुमार राम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव के बिहार आने से बीजेपी को लोकसभा चुनाव में फायदा मिलेगा या नहीं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।